जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, आज excel का सेकंड क्लास हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हम एक stock report data entry work के लिए बनाना सीखेंगे, जिसमें हम जीएसटी से रिलेटेड भी टॉपिक्स पे चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रिपोर्टिंग करने के लिए आपको करना क्या होता है कि पार्टिकुलर एरिया को आपको सेलेक्ट करना होता है, जितना आपको ज़रूरत है डाटा एंट्री करने के लिए। तो एक में serial number, name of item यानी स्टॉक, क्वांटिटी, रेट, अमाउंट, ठीक है, एक C G S T, S G S T और नेट अमाउंट। तो इस तरह से हम पार्टिकुलर एरिया को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये रही मेरी एरिया। अब दोस्तों क्या करना है, इस एरिया को आपको ब्लैंक कर लेना है। ब्लैंक करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले जाना है आपको यहाँ से व्यू में। व्यू में जाने के बाद आप यहाँ से अगर ग्रिड लाइन पे क्लिक हटा देते हैं तो दोस्तों ये ग्रिड लाइन आपका ख़त्म हो जाता है। फिर से आपको जाना है होम में। होम में जाने के बाद बॉर्डर पे, बॉर्डर पे जाने के बाद अगर आउटसाइड बॉर्डर करना चाहते हैं तो यहाँ से सिर्फ आउटसाइड बॉर्डर कर लेते हैं। तो दोस्तों आपका ब्लैंकेट एरिया जो था कुछ इस तरह के प्रीव्यू में दिखने लगेगा। ये आपका डिज़ाइन होगा रिपोर्टिंग का। तो ये रिपोर्टिंग का मेरा डिज़ाइन है। अब दोस्तों इसमें हम बहुत सारे चेंजिंग करेंगे, जैसे मुझे अपने हिसाब से सब कुछ लेना है तो हम ये दो लाइंस को सेलेक्ट करते हैं, दो कॉलम्स को, यानी रो के साथ में। अब दोस्तों इस एरिया को मर्ज एंड सेंटर करेंगे हम। मर्ज एंड सेंटर करने के लिए ये ऑप्शन है मर्ज एंड सेंटर का। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, लेकिन आपको मर्ज एंड सेंटर करेंगे तो ये दोनों जो आपका रो दिख रहा है वो मर्ज हो जाता है, यानी मिल जाता है। अब आप इसमें कोई भी हेडिंग लिख सकते हैं जो आप देना चाहते हैं। जैसे मान लिया जाए हम यहाँ पे एक देना चाहते हैं P double O J Pooja computer. यहाँ से हम कर्सर को बाहर रखेंगे, फिर इसमें कर्सर को रखेंगे और साइज़ को हम यहाँ से इंक्रीज़ करेंगे। ये साइज़ है, इंक्रीज़ फॉन्ट पे क्लिक करेंगे तो ये साइज़ इंक्रीज़ करेगा। अपने एरिया के हिसाब से हम साइज़ को इंक्रीज़ कर लेते हैं। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, एक बैकग्राउंड कलर कर लेते हैं। दोस्तों बैकग्राउंड कलर करने के बाद आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेना है। तो हम बोल्ड कर लेते हैं तो कुछ इस तरह के डिज़ाइन में आपको फॉन्ट दिखने लगेगा। अब दोस्तों अगला काम क्या करना है, आपको एक लाइन को और सेलेक्ट करना है और इसमें एड्रेस के लिए मर्ज एंड सेंटर करना है। अब इसमें एड्रेस आपको टाइप करना है, जैसे साहेबगंज मुजफ्फरपुर बिहार चौरासी इकतीस बीस। उसके बाद क्या करना है, इसको भी थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं ताकि एरिया ये अच्छा से दिखने लगे। दोस्तों हम इसमें कॉमा करके और एक अगर एड्रेस के साथ नंबर भी चाहें तो नंबर भी हम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो हम एक कॉमा करते हैं और नंबर टाइप कर लेते हैं। इस तरह से दोस्तों नंबर टाइप करने के बाद ये डिज़ाइन आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। अब आपको क्या करना है, इसके बैकग्राउंड को भी कलर कर लेना है। तो एक बैकग्राउंड को हम कलर कर लेते हैं तो कुछ इस तरह के डिज़ाइन में आपका फॉर्मेट दिखाई देने लगेगा। फिर अगला काम क्या, क्या करना है कि फिर से आपको इस एरिया को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करना है, एरिया आपका मर्ज हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे टाइप करना है सीरियल नंबर एंड डेट। तो हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं डेट और जीएसटी नंबर टाइप कर लेते हैं। तो पहले हम टाइप कर लेते हैं जीएसटी नंबर, जीएसटी नंबर ये। उसके बाद हम स्पेस देते हैं और स्पेस देने के बाद हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं date, date double dot hyphen दो तीन दो हज़ार तेईस। फिर दोस्तों आपको नीचे क्लिक करना है, एरिया को सेलेक्ट करना है, देन एक कलर से हम इसे पुनः कलर कर देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह के डिज़ाइन में दिखेगा। हम यहाँ पे कर्सर रख करके बीच में थोड़ा सा स्पेस गैपिंग ज़्यादा कर लेते हैं ताकि ये दोनों दो तरह चला जाए। हम कीबोर्ड का स्पेस बटन प्रेस कर रहे हैं तो इससे ये डिज़ाइन आपका तैयार हो जाता है। अब दोस्तों आपको एक लाइन जैसे कि ये रहा, तो आपको इस लाइन को भी सेलेक्ट करके हम कलर कर लेते हैं। कलर करने के लिए सबसे पहले आप इसमें बॉर्डर कर लेते हैं। बॉर्डर करने के लिए ऑल बॉर्डर पे क्लिक करते हैं यहाँ से जा करके, तो इसमें चारों तरफ ये बॉर्डर लग जाएगा। बॉर्डर लगाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि इसमें जो कुछ भी आप लिखना चाहते हैं वो आप लिखिए। तो हम टाइप कर लेते हैं serial number S dot N serial number, tab दे करके कर्सर आगे जाएंगे और stock name, name of item भी लिख सकते हैं, स्टॉक लिख सकते हैं, स्टॉक नेम लिख सकते हैं या प्रोडक्ट लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे प्रोडक्ट को टाइप कर लेते हैं। उसके बाद क्यू टी वाई क्वांटिटी, फिर रेट, देन अमाउंट। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है सी जी एस टी, उसके बाद एस जी एस टी और फिर यहाँ पे नेट अमाउंट या फिर आप टोटल लिख सकते हैं। अब दोस्तों ये डिज़ाइन आपका तैयार हो चुका है। इस एरिया को सेलेक्ट कर लेना है नीचे तक और इसको यहाँ से सेंटर कर लेना है क्योंकि ये बीचों बीच रहे। अब आपको क्या करना है, इस एरिया को पुनः सेलेक्ट करना है यहाँ तक। सेलेक्ट करने के बाद इसे हम ऑल बॉर्डर में कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि आपका डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखने लगे। तो दोस्तों अगर आप ऑल बॉर्डर कर लेते हैं तो डिज़ाइन आपका इस तरह से दिखता है। नॉर्मली अगर आप सिर्फ लाइन खींच करके बॉर्डर करना चाहते हैं तो उसके लिए डिज़ाइन को आपको चेंज करना पड़ेगा, लेकिन हम यहाँ पे ऑल बॉर्डर ही रहने देते हैं, ये देखने में अच्छा लग रहा है। अब दोस्तों नीचे वाले एरिया को सेलेक्ट करना है, मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कर लेना है, तो ये एरिया आपका मर्ज हो जाता है। फिर आपको इस एरिया में आपको यहाँ पे टोटल निकालना है ऑल अमाउंट। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से ड्रॉ बॉर्डर लेंगे। ड्रॉ बॉर्डर लेने के बाद इस एरिया को हम ड्रॉ कर लेते हैं बॉर्डर में।
अब दोस्तों इसमें हम फटाफट टाइप कर लेते हैं सीरियल नंबर, इसमें प्रोडक्ट का नाम, कितना क्वांटिटी खरीदना है, कितना रेट लगाना है, ये पहले मैं टाइप कर ले रहा हूँ। उसके बाद amount C G S T, S G S T, ये सारा चीज़ हम फार्मूला से निकालना सीखेंगे। तो आइए दोस्तों पहले हम इसको टाइप कर लेते हैं। ये दोस्तों मैंने कुछ प्रोडक्ट के नाम टाइप कर लिए हैं। अब यहाँ पे हम सीरियल नंबर दे देते हैं। सीरियल नंबर वन लिखेंगे, टू लिखेंगे। टू लिखने के बाद इस दोनों को शिफ्ट के साथ में सेलेक्ट करेंगे। देन यहाँ से लेफ्ट क्लिक के साथ हम नीचे तक ड्रैग कर लेंगे तो ये टोटली सीरियल नंबर ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद दोस्तों क्वांटिटी और रेट हम टाइप कर लेते हैं कि माउस का क्वांटिटी कितना खरीदना है, उसका रेट क्या लग रहा है पर पीस के हिसाब से। दोस्तों मैंने यहाँ पे क्वांटिटी को टाइप कर लिया है, रेट को भी टाइप कर लिया है। अब मुझे अमाउंट निकालना है। अमाउंट निकालने के लिए फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू। इक्वल टू देने के बाद हम इसमें कर्सर को ड्रॉप आउट करेंगे, ये ऑटोमेटिक सेल मेरा सिलेक्शन ले लेगा। फिर गुना का सिंबल देंगे, सेकंड वाले कॉलम में हम कर्सर को रखेंगे, फिर इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद ऑटोमेटिक मुझे अमाउंट यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों आपको सब में ऐसा नहीं करना है, एक का जब निकल जाता है तो कर्सर को यहाँ से कॉर्नर पे ले जाइएगा, लेफ्ट वाला क्लिक कीजिएगा और नीचे की तरफ खींच लीजिएगा। तो इस तरह से सारे जो भी प्रोडक्ट्स हैं आपके उसके अमाउंट निकल करके आपको आ जाएंगे। अब दोस्तों सी जी एस टी और एस जी एस टी के बारे में बता देते हैं कि यह एक प्रकार का टैक्स है आपका, जो सेंट्रल और स्टेट दोनों आधे आधे के रूप में आपको चार्ज करेगी। अगर हम कंप्यूटर से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो इस पर अठारह परसेंट का टैक्स लगेगा, जिसमें नौ परसेंट सेंट्रल यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और नौ परसेंट आपका जिस राज्य से आप इसको सोल्ड कर रहे हैं, यानी इसका जो ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं, तो जैसे बिहार से कर रहे हैं तो बिहार में आपका नौ परसेंट लग जाएगा। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे इक्वल टू और टोटल अमाउंट का लगता है तो टोटल अमाउंट में कर्सर रखेंगे गुना नाइन और परसेंट का सिंबल देंगे शिफ्ट के साथ। अगर फाइव बटन प्रेस करते हैं तो ऑटोमेटिक परसेंट का सिंबल आएगा। हम इंटर करेंगे तो यहाँ पे सी जी एस टी निकल करके आ जाएगा। कर्सर को नीचे यहाँ पे कॉर्नर पे रखेंगे, लेफ्ट क्लिक के साथ नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो ये टोटल अमाउंट मुझे निकल करके दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसी तरह मुझे निकालना है C G S G S T, same work करेंगे, इक्वल टू अमाउंट में कर्सर रखेंगे, गुना का सिंबल देंगे, नाइन लिखेंगे और परसेंट का सिंबल दे करके इंटर करेंगे। ये ऑटोमेटिक निकल करके आ जाएगा, दोनों इक्वल में होगा, सेम में होता है। कॉर्नर को यहाँ पे कॉर्नर पे कर्सर को रखेंगे, लेफ्ट क्लिक के साथ में नीचे तक ड्रैग करेंगे तो ये टोटल अमाउंट मुझे यहाँ पे दिख जाएगा। अब जो अमाउंट है आपका मेन जो वैल्यू है वो C G S T, S G S T दोनों टैक्स और आपका मेन अमाउंट तीनों को जोड़ेंगे तो आपका टोटल आ जाएगा। जोड़ने के लिए हम इक्वल टू का इस्तेमाल करेंगे, S U M sum formula को लिखेंगे, ब्रैकेट को ओपन करेंगे और जितना एरिया जोड़ना होता है उस तीनों एरिया को हम ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर दोस्तों सेलेक्ट करने में दिक्कत है तो आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं। दोस्तों लिखना क्या है आपको, यहाँ पे कर्सर को रख देना है, डबल डॉट का सिंबल देना है और उसके बाद आपको कर्सर यहाँ पे ड्रॉप करना है। तो दोस्तों आपको एच सेवन से जोड़ना है और जे सेवन तक, तो यहाँ पे हम जे सेवन को टाइप कर लेते हैं।
उसके बाद दोस्तों जैसे टाइप करेंगे ये एरिया आपका सिलेक्शन होता हुआ नजर आएगा। ये एरिया सेलेक्ट हो चुका है। अगर दोस्तों आप नॉर्मली तरीके से सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इक्वल टू सम लिखेंगे, ब्रैकेट को ओपन करेंगे और इस तीनों डाटा को सेलेक्ट कर लेंगे, देन ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और इंटर कर देंगे। तो यहाँ पे टोटल आपका निकल करके दिख जाएगा। अंठावन सौ रुपया का आपका अमाउंट है, पाँच सौ बाईस, पाँच सौ बाईस आपका C G S T, S G S T है, टोटल अड़सठ सौ चौवालीस रुपया का अमाउंट बन रहा है। कर्सर को यहाँ पे रखेंगे कॉर्नर पे, लेफ्ट क्लिक के साथ नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे, मुझे टोटल अमाउंट यहाँ पे दिख जाएगा। अब दोस्तों ये आपका C G S T, S G S T के साथ रिपोर्टिंग तैयार हो चुका है। नीचे में अगर आप नेट अमाउंट निकालना चाहते हैं तो हमें करना क्या होगा, पहले हम इस एरिया को सेलेक्ट करके और यहाँ से हम कर लेते हैं आउटलाइन बॉर्डर, आउटसाइड बॉर्डर। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह से दिखाई देता है और यहाँ पे हम लिखते हैं नेट अमाउंट। नेट अमाउंट लिखने के बाद दोस्तों ये एरिया थोड़ा सा छोटा पड़ रहा है तो हम यहाँ से हेडिंग से थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेते हैं, तो इस तरह से डिज़ाइन दिखेगा। फिर से इसमें कर्सर रख के हम इसे भी आउटसाइड बॉर्डर कर लेते हैं। दोस्तों कुछ इस तरह का डिज़ाइन दिखने लगेगा। अब आपको यहाँ पे निकालना है टोटल, तो इसके लिए हम एक फार्मूला यूज़ करेंगे सम का, equal to S U M sum, bracket को ओपन करेंगे। सारे पैसा को जोड़ना है तो हम सारे एरिया को सेलेक्ट कर लेते हैं, ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर करेंगे तो टोटल अमाउंट आपको यहाँ पे नेट अमाउंट दिख जाएगा, यानी पूरा पैसा आपका यही हुआ। हम एरिया को सेलेक्ट करके एक कलर से कलर कर लेते हैं। कलर करने के बाद हम इसके बैकग्राउंड को भी कलर कर देते हैं। पहले हम इस कलर से बैकग्राउंड को कर लेते हैं, उसके बाद टेक्स्ट कलर पे जाकर के हम टेक्स्ट को कलर कर देते हैं। तो कुछ इस तरह के डिज़ाइन में ही आपका टेक्स्ट दिखाई देने लगेगा। अगर आप सिग्नेचर वगैरह लगाना चाहते हैं या साइन वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम साइन वगैरह लिख सकते हैं, एस I जी एन। तो यहाँ पे आप साइन कर सकते हैं, डेट एंड साइन, डेट, और यहाँ पे हम एक साइन का सिंबल दे देते हैं, साइन। तो ये दोस्तों डेट एंड साइन लिख करके और आप नीचे में लिख सकते हैं this bill is computer generated, यानी कंप्यूटर से बना हुआ बिल है। तो आप एरिया को सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करें, देन यहाँ पे टाइप करें this bill is computer generated. उसके बाद दोस्तों ये बिलिंग आपका तैयार हो चुका है, ये डिज़ाइन आपका तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आज के क्लास में C G S T, S G S T पे आपने आज एक डाटा एंट्री का वर्क करना सीखा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।